हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे और इसके पहले कि हमारे सारे वीडियोस को आप सबों ने जरूर से देखा होगा। तो आज हमारा tense का ये थर्ड लेक्चर है। tense का ये जो थर्ड लेक्चर है ये आप सभी बच्चों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्यों इंपॉर्टेंट रहने वाला है, आइए सबसे पहले हम लोग इसकी चर्चा करते हैं। इसके इंपॉर्टेंट होने का सबसे अच्छा रीज़न ये है कि आप सबों का एक चहेता सबसे आसान सा tense का सेक्शन आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। कौन सा सेक्शन है वो? तो उसको हम लोग कहते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस। ठीक है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस जिसमें आप इज एम आर के साथ वर्ब के I N G form को यूज़ करते आए हैं बचपन से। ये आप सभी बच्चों के लिए tense का सबसे आसान सा सेगमेंट होता है। खूब मज़ा आता है ऐसे सेंटेंस को लिखने में, ऐसे सेंटेंस को पढ़ने में और इसके क्वेश्चन को बनाने में। लेकिन आपके लिए सस्पेंस की बात यह है, आपके लिए, आप सभी बच्चों के लिए जो SSC का एग्ज़ाम देने वाले हैं उन सबों के लिए सस्पेंस की बात यह है कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस का एक ऐसा सेक्शन भी होता है जिससे जब भी कभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं तो आप में से शायद ही कुछ बच्चे उसको सॉल्व करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही आप सुन पा रहे हैं, मैक्सिमम बच्चे उस सेक्शन में एरर कर बैठते हैं। ठीक है, तो इस सेक्शन को, ऐसे इस इंपॉर्टेंट शॉकिंग सेक्शन को भी आज के क्लास में हम लोग डील करने वाले हैं और फिर उसके बाद tense के सफ़र को हम लोग आगे बढ़ाएंगे, present perfect and so on. तो tense के अपने सफ़र को आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग इसी तरीके से आगे कंटिन्यू करेंगे। इसके पहले हम आपको बताते चले कि दोस्तों, मैं Ajit Kumar, faculty of English language, आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ठीक है, अब चलिए <clears throat> यहाँ से आगे हम आपको कुछ जानकारी देते चले। CHSL की वैकेंसी आ गई है, तो CHSL का नोटिफिकेशन इशू हो चुका है। आप में से मैक्सिमम बच्चे जो 18 वर्ष की उम्र को पार कर चुके हैं, जिनके पास मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन 10+2 है, ऐसे सारे बच्चे इसको भर सकते हैं। ठीक है, बट आपका एज कितना होना चाहिए? मैक्सिमम 27, 27 से नीचे होना चाहिए। ठीक है, बात समझ में आ रही है। और यदि आप फीमेल हैं, यदि आप S C, S C, S C, S T candidate हैं तो आपको कोई भी फी नहीं देना पड़ता है, कोई भी एग्जामिनेशन फ़ी SSC के लिए पे नहीं करना होता है। ठीक है, अब आप यदि जनरल कैटेगरी के हैं या ओबीसी के हैं तो आपसे मात्र 100 रुपये लिए जाते हैं मेल कैंडिडेट से। फीमेल कैंडिडेट यदि जनरल कैटेगरी की हो तो भी उसको 1 रुपये पे नहीं करना होता है। ये आप सबों के लिए बहुत अच्छी बात है। तो आप लास्ट डेट का इंतजार न करें, जल्दी से जल्दी फॉर्म को भर दें, क्योंकि लास्ट डेट जैसे ही होने वाला होता है आप लास्ट के 2 और 3 डेज में देखेंगे कि SSC का सर्वर डाउन हो जाता है, स्लो हो जाता है और बहुत सारे बच्चे लास्ट का इंतजार करते करते फॉर्म भरने से चूक जाते हैं। ठीक है, तो ऐसी गलती आप न करें।
हम लोग मंडे टू फ्राइडे में आपका जो भी लेक्चर लेते हैं उन सारे लेक्चर्स के पीडीएफ आपको प्रोवाइड करते हैं। पीडीएफ आपको कहाँ मिलेंगे, तो आप इसके लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे देखिए आपको पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ पे जाएंगे, आप ऐप पे चले जाइए, सीधा ऐप को आप इंस्टॉल कर लीजिए। ऐप कौन सा है भाई, तो कोको टेस्ट सीरीज़, ठीक है। आप इस ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। फिर आप उसमें अंदर जाएंगे तो जैसे ही आप उसको एक्टिवेट करने का प्रयास करेंगे उसमें आपका मोबाइल नंबर मांगा जाएगा जिस पे आपका ओटीपी आएगा। आप ओटीपी डाल के खुद को फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर कर लें। ये जो हमारा कोर्स है ये बिल्कुल निःशुल्क है, इसमें कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई भी हिडन चार्ज इंक्लूड नहीं है, ठीक है। और तो और मंडे टू फ्राइडे हम सब लोग आपको जो कुछ भी पढ़ाते हैं उन सबों का जितना भी आपको पढ़ाया जाता है उन सबों का एक प्रैक्टिस सीट हम लोग आपको अवेलेबल करवाते हैं, जो संडे को आपको अवेलेबल होता है। कहाँ पे, तो आपके ऐप पे और वेबसाइट पे। तो वेबसाइट छोड़िए, आप सबसे पहले चले जाएंगे ऐप पे और ऐप पे जाके खुद को फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर कर लेंगे, ठीक है। और रजिस्टर करके फिर आप क्या करेंगे, तो आप उसमें जाएंगे माई कोर्स पे। तो कोर्स या my course करके आपको जो भी वहाँ ऑप्शन दिखाई देगा, my course में आप जाएंगे, my course में जाएंगे, आप उस पर जाइएगा, सारे सब्जेक्ट के सारे subject English, math, reasoning, G K G, सारे सब्जेक्ट के पीडीएफ नोट्स, शेड्यूल और आपके प्रैक्टिस सीट, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पे अवेलेबल कराई जाती हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। इसका कोई भी शुल्क आपसे नहीं लिया जाता, किसी भी फॉर्मेट में आपसे नहीं लिया जाता, ठीक है। ये सबसे अच्छी बात है। तो आप इन सभी फैसिलिटीज़ का यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, हम लोगों को इस निःशुल्क बैच को लेकर आने के पीछे जो रीज़न था वो रीज़न ये रहा, या वो रीज़न हम लोगों का ये था, अभी भी है कि हम लोग भारत के मैक्सिमम बच्चों का सिलेक्शन करवा सकें। ऐसे बच्चे जो किसी भी कारणवश आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, ऐसे बच्चे जो शहरों में आकर पढ़ाई नहीं कर सकते, ऐसे बच्चे जिनका एक दो पेपर वीक है, ठीक है, और वो किसी कारणवश बार-बार रिजेक्ट हो जा रहे हैं, तो ऐसे उन सभी बच्चों का निःशुल्क सेवा दे करके हम लोग बड़ी से बड़ी तादाद में सिलेक्शन करवा सके, इसी उद्देश्य के साथ हम लोग इस बैच को लेकर आप सबों के बीच आए हैं, ठीक है। तो हमारे इस वीडियो सेशन को यदि आपको अच्छा लगता है तो ऐसे उन सभी बच्चों तक मैक्सिमम पहुंचाने का प्रयास करें, ठीक है। चलिए अब हम अपने क्लास के ओर चलते हैं। आज के क्लास को शुरू करने के पहले हम आपको बताते चले कि इसके पहले tense का जो पार्ट वन और पार्ट टू हमने पढ़ाया था उसमें हमने आपको क्या-क्या पढ़ाया। tense के पार्ट वन में हमने आपको वॉइस को आइडेंटिफाई करना बताया था, अर्थात हमने आपको ये सिखाया था कि यदि कोई भी सेंटेंस आपको गिवन हो, कोई भी गिवन सेंटेंस हो, वो एक्टिव में है या पैसिव में है, ये आप कैसे पहचानेंगे। फिर उस सेंटेंस का tense क्या है ये आप कैसे पहचानेंगे, कैसे पहचानेंगे कि वो प्रेजेंट में है, पास्ट में है या फ्यूचर में। और फिर यदि वो प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर तीनों में से किसी भी एक tense का है तो प्रेजेंट के या पास्ट के या फ्यूचर के जिस किसी भी tense में वो है उसके इंडिफरेंट में है, कंटिन्यूअस में है, परफेक्ट में है या परफेक्ट कंटिन्यूअस में।
इनको आप कैसे आइडेंटिफाई करेंगे सेंटेंस को देखते के साथ। तो इसको पहचानना हमने आपको सिखाया था with the help of forms of verb. Verb के जो पांच फॉर्म होते हैं, वर्ब के पांच जो फॉर्म होते हैं V one, V two, V three, V four and V five, इनका यूज़ करके हमने आपको इन सबों का, अ, पहचानना सिखाया था। और फिर tense के पार्ट टू में हमने आपको present and different, present and different में आप जो बचपन से ट्रांसलेशन में स्ट्रक्चर पढ़ते हैं, ट्रांसलेशन बनाते हैं, उसका स्ट्रक्चर हमने आपको दिखाया था, ठीक है। और फिर उसके बाद हमने आपको ग्रामर के वो सारे रूल्स एंड कॉन्सेप्ट सिखाए थे, समझाए थे, जो आप किसी भी बुक में देखते हैं या किसी भी टीचर से आप जाते हैं तो आपको पढ़ा-, पढ़ाया जाता है। फिर उसके बाद हमने आपको बताया था कि इन सभी रूल्स में से किसी भी रूल को बिना याद रखे हुए, बिना रटे हुए आप प्रेजेंट एंड डिफरेंट के क्वेश्चन को कैसे इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। इन सभी पे चर्चा हमने डिटेल में जाकर tense के पार्ट टू में करी थी। और फिर उन सभी रूल्स एंड कॉन्सेप्ट को बिना याद रखे उन सभी क्वेश्चन को आप कैसे सॉल्व करेंगे, ये सीखने के बाद हमने आपको एसएससी प्रीवियस ईयर में पूछे गए कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाए थे उसी कॉन्सेप्ट के साथ। तो यदि आप में से किसी बच्चे का इनमें से कोई भी सेक्शन छूट गया हो तो आप हमारे प्रीवियस tense के वीडियोस को ज़रूर से देख लीजिए। ये सारे वीडियोज़ आपको कहाँ मिल जाएंगे, तो आप हमारे ऐप पे जाएंगे, Competition Community पे, उसके प्लेलिस्ट में जाइए, जनरल english में जाइए, जनरल english में english के सारे वीडियोज़ लेक्चर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और यदि आप हमारे ऐप पे जाएंगे तो वहाँ पे english के, मैथ के, रीजनिंग के अब तक जितने भी वीडियो लेक्चर आपको प्रोवाइड हम लोगों ने कराए हैं और आगे भी जितने कराते रहेंगे उन सबों का पीडीएफ एक साथ आपको मिल जाएगा। प्रैक्टिस शीट भी आपको हर संडे को मिलता है, फिर उसका आंसर भी आपको प्रोवाइड हम लोग कराते हैं, ठीक है। और हाँ, यदि आपको किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट हो तो आप हमारे डाउट कम्युनिटी में जाके क्वेश्चन पूछ सकते हैं जो हमारे वेबसाइट पे है। आप हमारे टेलीग्राम पे जुड़ के भी वहाँ भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। टेलीग्राम पे बच्चों के साथ भी आप डिस्कशन कर सकते हैं और हमारे साथ भी आप डिस्कशन कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग जब भी कभी फ्री होंगे हम लोग आपकी मदद करने का हर संभव प्रयास करेंगे, क्योंकि हमारा उद्देश्य यही है कि आपका जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में हम लोग सिलेक्शन करवा सकें, ठीक है। चलिए, तो आज के क्लास की शुरुआत हम लोग करते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस से। किससे? प्रेजेंट कंटिन्यूअस से। तो सबसे पहले हम आपको लेकर चलते हैं स्लाइड की तरफ और हम आपको यहाँ पे दिखाते चलें कि ये जो प्रेजेंट कंटिन्यूअस है इसका स्ट्रक्चर हम लोग बचपन से यही पढ़ते आए हैं। अब इसका यूज हम लोग कब करते हैं, आइए थोड़ी बहुत इसकी चर्चा हम लोग करते हैं। देखिए, इस पहले फॉर्मेट का यूज़ हम लोग तब करते हैं जब सेंटेंस कैसा हो, पॉजिटिव हो। दूसरे फॉर्मेट का यूज़ हम लोग कब करते हैं, दूसरे स्ट्रक्चर का यूज़ हम लोग कब करते हैं, जब सेंटेंस नेगेटिव हो। तीसरे स्ट्रक्चर का यूज़ हम लोग कब करते हैं, जब सेंटेंस इंटेरोगेटिव हो बट पॉजिटिव हो। चौथे स्ट्रक्चर का यूज़ कब करते हैं, जब सेंटेंस इंटेरोगेटिव हो बट नेगेटिव हो। इस पांचवें स्ट्रक्चर का यूज हम लोग कब करते हैं, जब सेंटेंस डब्ल्यू एच इंटेरोगेटिव हो, डब्ल्यू एच इंटेरोगेटिव हो बट पॉजिटिव हो। और इस लास्ट वाले स्ट्रक्चर का यूज हम लोग कब करते हैं, जब सेंटेंस डब्ल्यू एच इंटेरोगेटिव हो बट नेगेटिव हो, ठीक है। अब यहाँ तक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए।
अब इसके बारे में आप जो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं वो ये पढ़ते आ रहे हैं कि यदि सेंटेंस के लास्ट में रहा है, रही है, ऐसा लगा हो, रहा है, रही है, रहे हैं, ऐसा आपने पढ़ा है, रहे हैं, इन सबों के साथ यदि है लगा हुआ हो तो इस सेंटेंस को हम लोग कहाँ रखते हैं, तो हम लोग रखते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। ऐसा ही हम सब लोग बचपन से पढ़ते आए हैं, ठीक है। तो चूँकि हम सबों का उद्देश्य है कि हम मैक्सिमम बच्चों का सिलेक्शन करवा सकें, इसलिए हिंदी भाषी क्षेत्र के बच्चे या जो बच्चे ऐसे हैं जो आर्थिक रूप से कमज़ोर होते हैं, उनको इन चीज़ों को ज़रूर फोकस करना चाहिए, क्योंकि उन लोगों ने यहीं से पढ़ना सीखा होता है, उनको बचपन से इन्हीं पैटर्न को फॉलो करके आगे बढ़ना सिखाया गया, ठीक है। इसलिए उनके टच की ये बातें हैं, यहाँ पे इन सभी बच्चों को विशेष रूप से ध्यान देने की ज़रूरत है। अब आइए इसके आगे इन सारे स्ट्रक्चर पे, स्ट्रक्चर पर बेस्ड कुछ एग्जाम्पल्स होने चाहिए। तो ये रहे कुछ एग्जाम्पल्स जो सेंटेंस के फॉर्मेट में आपको दिखाई दे रहे हैं और ये सारे के सारे उन्हीं स्ट्रक्चर पर बेस्ड हैं। अब देखिए, आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, आप जानते भी हैं बचपन से, क्या जानते हैं भाई, तो आपको बचपन से ये सिखाया गया है या आपके माइंडसेट में अब तक ये बन भी गया है, माइंडसेट आपका तैयार भी हो गया है। Is M R के साथ, किसके साथ, is M R के साथ यदि I N G दिखाई दे, is M R के साथ, is M R के साथ यदि वर्ब का फोर्थ फॉर्म दिखाई दे तो इसी को हम लोग कहते हैं प्रेजेंट कंटिन्यूअस। वॉज वर्ब के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म दिखाई दे, I N G form दिखाई दे तो उसको हम लोग कहते हैं पास्ट कंटिन्यूअस। और similarly shall be will be के साथ यदि वर्ब का फोर्थ फॉर्म दिखाई दे तो उसी को हम लोग कहते हैं फ्यूचर कंटिन्यूअस, ठीक है। ये तीनों ही कंटिन्यूअस को हम लोग इस तरीके से पढ़ते हैं। और इसी तरीके से प्रेजेंट इंडिफरेंट में हम लोग क्या पढ़ते हैं, तो प्रेजेंट इंडिफरेंट में हम लोग पढ़ते हैं वर्ब के फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, या फिर इंट्रोगेटिव हो या नेगेटिव हो तो do does के साथ वर्ब का first form. Past indefinite में हम लोग क्या पढ़ते हैं, तो पास्ट इंडिफरेंट में हम लोग पढ़ते हैं वर्ब का सेकंड फॉर्म। पास्ट इंडिफरेंट का मतलब ये वर्ब का सेकंड फॉर्म, या सेंटेंस यदि नेगेटिव हो इंटरोगेटिव हो तो वहाँ पे क्या पढ़ते हैं हम लोग, तो वहाँ हम लोग पढ़ते हैं डिड के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। बात समझ में आ रही है। सिमिलरली फ्यूचर एंड डिफरेंट में जाते हैं तो वहाँ हम लोगों को क्या मिलता है, शैल या विल के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ठीक है। ये थी इंडिफरेंट की बात। तो आइए अब इन सबों के बाद, इन सारे सेंटेंस का जो एग्जाम्पल था, सेंटेंस बस जो एग्जाम्पल थे, इन सारे एग्जाम्पल्स के बाद अब हम आपको लेकर चलते हैं ग्रामर के कॉन्सेप्ट की तरफ कि किस तरीके से प्रेजेंट कंटिन्यूअस का वो कौन सा ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट है जिस पर बेस्ड आपके SSC exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आप उन सारे क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आइए इसके डायरेक्शन में हम चलते हैं और हम आपको लेकर चलते हैं सीधा बोर्ड की तरफ।
अब देखिए, सबसे पहले आपको ये सिखाया गया बचपन से, या अभी भी आपको पढ़ाया जाता है, सिखाया जाता है, आपके सारे बुक्स में भी अवेलेबल होता है। क्या अवेलेबल होता है भाई? तो पहला कॉन्सेप्ट आपको प्रेजेंट कंटिन्यूअस में ये सिखाया जाता है कि यदि प्रेजेंट टाइम पे, वर्तमान समय में कोई भी काम चल रहा हो, जैसे अभी जब आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो हम कह सकते हैं कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। तो जब आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं उस समय हम आपको वीडियो के माध्यम से पढ़ा रहे हैं, ये काम चल रहा है, तो इसको हम लोग कहेंगे प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। किसमें कहेंगे? प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। उस टाइम जब आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो आपको या आपका ये जो काम है इसको हम लोग रखेंगे प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। ये बात आप बचपन से जानते हैं और यही वो आसान सा सेक्शन है जहाँ पे आप सारे बच्चे बहुत खुश रहते हैं, ठीक है, चाहे आपके स्कूल की बात हो या कॉम्पिटिटिव की बात हो, ठीक है। तो कुछ चीज़ें कॉमन होती है सभी जगहों पे, तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी इस तरीके के कभी भी, कभी कभी क्वेश्चन आपके SSC exam में दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपके लिए खुश होने वाली बात थी। अब इनके आगे थोड़ा ऊपर लेवल पे हम आपको लेकर चलते हैं। ऊपर लेवल की बात ये है कि यदि किसी भी सेंटेंस में, यदि किसी भी सेंटेंस में, ठीक से इसको समझने का प्रयास कीजिए, यदि किसी भी सेंटेंस में स्टिल लगा हो, क्या लगा हो, स्टिल हो, नाउ हो, दिस टाइम हो, still now, this time, currently, currently, at the moment, at the moment, at present, at present, presently, presently, etcetera. ऐसे कोई भी वर्ड किसी भी सेंटेंस में लगे हुए हों आपको दिखाई दें, या नाउ लगा हुआ हो, ठीक है, तो इस तरीके के वर्ड किसी भी सेंटेंस में यदि आपको दिखाई दें तो उस सेंटेंस को हम लोग रखेंगे प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। कहाँ रखेंगे? तो इसको हम लोग रखेंगे प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। कहाँ रखेंगे हम लोग? प्रेजेंट कंटिन्यूअस में रखेंगे। ये बात समझ में आ रही है? कहाँ रखेंगे हम लोग? प्रेजेंट कंटिन्यूअस में रखेंगे, ठीक है। अब प्रेजेंट कंटिन्यूअस में आपका माइंडसेट तैयार होना चाहिए कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस का स्ट्रक्चर क्या होता है। तो आपका माइंडसेट हमें लगता है पहले से बना हुआ भी है आप सभी बच्चों का, हम सबों का। इज एम आर के साथ क्या यूज़ करते हैं? वर्ब का फोर्थ फॉर्म। फोर्थ फॉर्म का मतलब क्या होता है? I N G वाला फॉर्म, ठीक है। सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट तो रहेगा ही रहेगा, वो हो भी सकता है, कभी-कभी आता भी है, कभी-कभी नहीं भी आता है, ठीक है। तो इसे हमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब इनका एक दो एग्जाम्पल होना चाहिए, तो चलिए हम आपको लेकर चलते हैं एग्जाम्पल के लिए। At present, at present he, he writes a book, देखिए जरा ध्यान दीजिए, इस सेंटेंस में देखिए सबसे पहले आपको क्या देखने को मिल रहा है, तो सबसे पहले आप वर्ब के फॉर्म को पकड़िए। हमारा मेन वर्ब है, इसका फॉर्म कौन सा है, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है। और हमने आपको बताया वर्ब का फिफ्थ फॉर्म हो, अगर अकेला हो तो उसका tense क्या रहेगा, सबसे पहले वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हो या फिफ्थ फॉर्म हो तो उसका tense क्या होता है, प्रेजेंट। और यदि वो अकेला वर्ब हो तो उसका tense क्या होता है, इंडेफिनिट। तो इसका tense क्या हो गया, इंडेफिनिट हो गया। तो अभी ये लिखा हुआ कहाँ पे है, प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखा हुआ है। और अब आप जरा ध्यान दीजिए इस सेंटेंस में कुछ और चीज़ें आपको दिखाई दे रही है। क्या दिखाई दे रही है भाई, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है एट प्रेजेंट। अब हमने अभी अभी थोड़ी देर पहले इसके रूल को एक्सप्लेन करते हुए, समझाते हुए आपको बताया कि इसमें हम लोग क्या यूज़ करते हैं भाई, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट लगा हुआ है, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट लगा हुआ हो, हमें इससे कोई ज़्यादा तकलीफ नहीं है। इसको हम लोग गाइड कैसे करते हैं, इसके अकॉर्डिंग गाइड करते हैं, इसी के अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे गाइड करते हैं, इसी के अकॉर्डिंग हम लोग निर्धारित करते हैं, तय करते हैं कि ये सेंटेंस कौन से tense में होगा। तो चूंकि इसमें आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे क्या लगा हुआ, एट प्रेजेंट। एट प्रेजेंट यदि लगा हुआ हो किसी भी सेंटेंस में, स्टिल लगा हो, करेंटली लगा हो, नाउ लगा हो, स्टिल लगा हो, ठीक है, स्टिल लगा हो, प्रेजेंटली हो, एट द मोमेंट हो, इस प्रकार के वर्ड किसी भी सेंटेंस में लगे हो, नाउ हो, तो वो सेंटेंस कहाँ रहेगा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। और ये सेंटेंस कहाँ दिखाई दे रहा है, तो ये आपको दिखाई दे रहा है प्रेजेंट इंडेफिनिट में। तो ये सेंटेंस क्या हो गया, ये रॉन्ग हो गया। अब इसे करेक्ट करने के लिए हमें क्या करना होगा, तो हमें यहाँ पे यूज करना होगा इज एम आर के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म। तो ही के साथ क्या लगाते हैं हम लोग, इज लगाते हैं। राइट का फोर्थ फॉर्म क्या होगा, राइटिंग होगा। तो इस सेंटेंस का करेक्ट आंसर क्या बनेगा, at present he is writing a book. ठीक है, he is writing a book. Clear है, ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। तो आइए अब इसके बाद हम आपको लेकर चलते हैं सीधा स्लाइड की तरफ और इन रूल्स और कॉन्सेप्ट पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन को हम लोग आइए सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो आइए देखें यहाँ पे, the child is crying because she can not find her mother. बच्चा चूंकि अपनी माँ को नहीं ढूंढ पाया इसलिए वो रो रहा है। तो देखिए बच्चा अभी रो रहा है, जब ये बात की जा रही है तब क्यों रो रहा है भाई, क्योंकि वो अपनी माँ को नहीं पाया। तो माँ को नहीं पाएगा तो कोई भी छोटा बच्चा होगा रोएगा, ये बच्चों का नेचर भी है। ठीक है, तो अब चूंकि अभी प्रेजेंट की बात की जा रही है, प्रेजेंट में ये रो रहा है इसलिए ये सेंटेंस कैसा है, तो ये गलत नहीं है, ये बिल्कुल ही सही है। ये सेंटेंस कैसा है, बिल्कुल करेक्ट है। ये वाला जो पार्ट है ये कैसा है, बिल्कुल करेक्ट है। ठीक है, इसमें कहीं कोई एरर नहीं है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बन जाएगा, नो इम्प्रूवमेंट। अब देखिए ये जो क्वेश्चन है ग्रामर के, tense के हों या किसी भी और चैप्टर के हों, ये किस किस तरीके से आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इनके दो फॉर्मेट होते हैं। पहला कि आपको सेंटेंस ऐसे गिवन रहेगा। अब यहाँ जो आपको ऑप्शन गिवन होते हैं तो ये ऑप्शन वो ऑप्शन होते हैं जिसमें आपको ढूंढ के बताना है कि ये जो सेंटेंस है इसको पार्ट वाइज कुछ पार्ट में ब्रेक करके यहाँ पे जो दिया गया होता है, तो इनमें से वो कौन सा पार्ट है जो ग्रामेटिकली इनकरेक्ट है।
ठीक है। या दूसरा फॉर्मेट होता है कि आपको बताना होता है कि वो कौन सा सेक्शन है जहाँ पे एरर है, एरर है, या फिर दूसरा सेक्शन आपको ये बताना होता है कि यदि इस सेक्शन में एरर है या किसी भी सेक्शन में एरर है तो उसका करेक्ट आंसर क्या है। अर्थात कहने का मतलब हमारा ये है कि यहाँ पे आपके SSC exam में दो तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, या तो आपको करेक्ट आंसर बताना होता है या आपको एरर वाला पार्ट बताना होता है। तो या तो गलत बताना या तो सही बताना है, ठीक है। अब इन सबों पे बेस्ड क्वेश्चन आपको आज के क्लास में यहीं पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये देखिए, ये जो क्वेश्चन था ये आपके SSC CHSL 2020 में पूछा गया था, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ से आगे लेकर चलते हैं हम आपको अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है while washing your hands rub them together for 20 seconds to remove the microbes on them. अब यहाँ पे देखिए आपको कुछ बातें सीखनी चाहिए। क्या सीखनी चाहिए, आइए सबसे पहले इसके लिए हम आपको लेकर चलते हैं फिर से बोर्ड की तरफ। देखिए ये एक ऐसा सेक्शन है जिससे क्वेश्चन आपके न सिर्फ प्रेजेंट कंटिन्यूअस में बल्कि ज़्यादातर इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन आपको पास्ट कंटिन्यूअस में देखने को मिलते हैं। किसमें? पास्ट कंटिन्यूअस में देखने को मिलते हैं। कैसे, आइए इसको हम लोग सीखते हैं, समझते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में जो अभी अभी हम लोग सॉल्व कर रहे थे या इसको अभी हम लोग करेंगे भी फिर से, इस क्वेश्चन में आपको देखने को क्या मिला, तो आपको देखने को मिल रहा था वाइल। क्या देखने को मिल रहा था? वाइल। अब वाइल का कॉन्सेप्ट ये है कि वाइल का एक हिंदी मीनिंग हम लोग समझते हैं जबकि, ठीक है। तो आप हिंदी मीनिंग छोड़ दीजिए, क्योंकि आपके पास एग्ज़ाम में जब आप किसी भी SSC के एग्ज़ाम में अपीयर होते हैं या किसी भी और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में आप अपीयर होते हैं तो बच्चों के साथ सबसे बड़ी समस्या होती है कि उनके पास समय नहीं होता। उनके पास इतना समय नहीं होता कि आप english सेंटेंस को हिंदी में ट्रांसलेट कर करके समझ पाएँ, ठीक है। तो आप मोटे तौर पे कैसे क्वेश्चन को बनाएंगे। आप में से कुछ बच्चों के मन में एक डाउट रहता है कि सर हिंदी मीनिंग नहीं समझाते, ठीक है, आता होगा कुछ बच्चों के मन में, बिना हिंदी मीनिंग एक्सप्लेन करे, बिना हिंदी मीनिंग बताए हुए बड़े-बड़े सेंटेंस, बड़े-बड़े क्वेश्चन सर यूं ही सॉल्व करवा देते हैं, ठीक है। तो आप में से ऐसे बच्चे जो हिंदी भाषी क्षेत्र से होंगे, जिनका english बहुत ज़्यादा वीक होगा, उनको बड़े-बड़े सेंटेंस को देख के जो डर लगता होगा, हम ऐसा क्यों करते हैं ये आप समझने का प्रयास कीजिए। ऐसा नहीं कि हम उसका हिंदी मीनिंग आपको नहीं समझा सकते, हिंदी मीनिंग समझ के आप एग्जाम इस टेक्निक का यूज़ नहीं कर सकते। आप इस क्वेश्चन को यहाँ पे समझ जरूर सकते हैं, ठीक है। बात को ठीक से समझने का प्रयास कीजिए, पॉजिटिवली समझने का प्रयास कीजिए। हम आपको उस अप्रोच को डेवलप, हम आपके उस अप्रोच को डेवलप करवाना चाहते हैं, इस तरीके से हम आपको आगे ले जाना चाहते हैं ताकि आप एग्जाम में यदि सेंटेंस का मीनिंग नहीं भी समझ पाते हैं तो भी आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर लें, सही सही आप उसको सॉल्व करें और आप अपना सिलेक्शन तय करवाएं।
बात समझ में आ रही है? तो जिस तरीके से हम क्वेश्चन को यहाँ पे डील करते हैं, जिस तरीके से कॉन्सेप्ट को हम आपको सिखाते हैं, बताते हैं, समझाते हैं, और जिस तरीके से हम क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करते हैं, ठीक इसी अप्रोच के साथ आपको अपने आपको एग्जाम में अपीयर करना है। बात समझ में आ रही है? आप जब एग्जाम में जाएंगे तो इसी अप्रोच के साथ वहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और आप देखेंगे, या आपको जो प्रैक्टिस शीट दिया जाता है या और किसी भी सोर्स से आप क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आज़ाद हैं। ठीक है, आप कहीं से किसी भी टेस्ट सीरीज़ का क्वेश्चन लगा सकते हैं, किसी भी बुक का क्वेश्चन लगा सकते हैं। बात समझ में आ रही है? और आप इस टेक्निक का यूज़ करके उन सभी जगहों पे जहाँ कहीं भी आप सॉल्व करना चाहें आप कर सकते हैं। ठीक है, अब अच्छी बात यह है कि आप कहीं से भी सॉल्व कीजिए। अब आप जाके स्कूल के क्वेश्चन को सॉल्व करना मत शुरू कर देना भाई। ठीक है, इसलिए नहीं क्योंकि हम आपको मना कर रहे हैं, क्योंकि स्कूल के लेवल का जो क्वेश्चन होता है वो थोड़ा अलग होता है और आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम का जो लेवल और पैटर्न होता है वो थोड़ा अलग होता है। तो दोनों में डिफरेंस है। तो आप जिस एग्ज़ाम के लिए खुद को प्रिपेयर कर रहे हैं उसी पैटर्न के क्वेश्चन को यदि आप सॉल्व करेंगे तो आपका माइंडसेट एग्ज़ाम के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए प्रिपेयर होता है। बात समझ में आई? और इसका बेनिफिट आपको कहाँ मिलेगा? एग्जामिनेशन हॉल में, या आप कहीं से भी टेस्ट सीरीज लगा रहे होंगे तो वहाँ पे। ठीक है, चलिए इसको हम लोग समझते हैं। तो वाइल आपको कहीं भी दिखाई दे, इसके बाद सिंपली हम बात करेंगे वर्ब की। वर्ब यदि आपको नहीं समझ में आता है तो आप थोड़ा सा और समझें कि वाइल के बाद यदि कोई भी सेंटेंस हो या कोई भी क्लॉज हो, कोई भी सेंटेंस या क्लॉज आए, तो कोई भी सेंटेंस होगा या क्लॉज होगा तो उसमें कम से कम एक वर्ब जरूर होगा। तो हम आपको समझाना ये चाहते हैं कि वाइल के बाद कोई भी सेंटेंस आए, क्लॉज आए, कुछ नहीं आए, सिर्फ वर्ब भी आ जाए। ठीक है, तो इन सबों को हम लोग रखेंगे वर्ब के फोर्थ फॉर्म में। कौन से फॉर्म में? फोर्थ फॉर्म में रखेंगे। बात समझ में आ रही है? इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड न जाने कितनी बार क्वेश्चन आपके एसएससी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, आगे भी पूछे जाएंगे। ठीक है, तो इस टेक्निक को यदि आप याद रखेंगे तो आपको आगे चल के क्वेश्चन को सॉल्व करने में और अपना सिलेक्शन तय करवाने में सुविधा होगी। चलिए, तो अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं और फिर से हम आपको लेकर चलते हैं एक एग्जाम्पल की तरफ। इनका एक एग्जाम्पल होना चाहिए। जैसे एक एग्जाम्पल प्रेजेंट पास्ट से, while walking, walking along, along the road, uh, oh, the road, a car, a car knocked him down, knocked him down, ठीक है। अब देखिए ये वाइल, वाइल के बाद आपको ये वॉकिंग, वॉकिंग क्या मिल रहा है, वर्ब का फोर्थ फॉर्म। बात समझ में आ रही है। अब ये देखिए ये पास्ट में है, नॉक्ड ईडी लगा हुआ है, वर्ब का सेकंड फॉर्म है, ये चला गया पास्ट में। ये प्रेजेंट में भी होता तो हमें इसे कोई दिक्कत नहीं। तो इसी तरीके से आपके SSC exam में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप इस कॉन्सेप्ट को याद रखेंगे, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करते हैं। चूँकि प्रेजेंट कंटिन्यूअस से आगे भी हम लोगों को निकलना है, इसलिए हम लोगों को आगे लगातार बढ़ते रहने की ज़रूरत है। अब जरा देखिए यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है। यहाँ पे ये जो अंडरलाइन सेक्शन है ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन है, और यदि कहीं भी सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन पूछा गया होता है तो जो अंडरलाइन पार्ट होता है या बोल्ड लेटर में लिखा गया पार्ट होता है, आपको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे कंसंट्रेट करने की ज़रूरत होती है। बात समझ में आ रही है? आपको सिर्फ और सिर्फ कहाँ फोकस करना है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इसी पार्ट में आपको एरर ढूंढना होता है। यदि इस पार्ट में कोई एरर नहीं है तो आपका आंसर होगा no error, no correction required या नो सब्सटीट्यूशन। बात समझ में आ रही है? और यदि इस पार्ट में एरर है तो इसके लिए आपको जो गिवन ऑप्शंस होते हैं उसमें से करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो सकता है वो उसमें से फाइंड आउट करना होता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या सीखना है, तो सबसे पहले ये देखिए ऑन क्या है, तो ऑन है प्रेपोजिशन। इसमें से आप में से शायद ही किसी बच्चे को डाउट हो, होना तो नहीं चाहिए क्योंकि बचपन से हम लोग जानते हैं ऑन क्या है, प्रेपोजिशन। अब देखिए हमने आपको जब प्रोनाउन पढ़ाया था तो प्रोनाउन में हमने आपको बताया था let but except and preposition plus objective case. हम रूल को यहाँ पे फिर से लिख देते हैं, लेकिन यदि किसी का वो वीडियो छूट गया हो तो आप प्रोनाउन के वीडियो को कवर कर लें, देख ले जरा। हमने आपको बताया था let but except except and preposition and preposition. इसके बाद क्या आता है, तो इसके बाद प्रोनाउन का आता है ऑब्जेक्टिव केस। कौन सा केस आता है, ऑब्जेक्टिव केस आता है, ठीक है। तो लेट बट एक्सेप्ट के बाद क्या आता है, let but except and preposition के बाद प्रोनाउन अगर आए तो वो प्रोनाउन का कौन सा केस रहेगा, तो उस प्रोनाउन को हम लोग रखेंगे ऑब्जेक्टिव केस में, ठीक है। अब आइए यहाँ पे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन की तरफ। अब इस क्वेश्चन को जरा आप ध्यान से देखें। ये बचपन में आप पढ़े थे, हमने जब आपको प्रोनाउन पढ़ाना शुरू किया था तब भी हमने आपको प्रोनाउन का एक टेबल पढ़ाया था जिसमें हमने आपको पढ़ाया था they, their, theirs and them. याद कीजिए जो आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, आई, माई, माइन, मी। हमने आपको बताया भी था कि इस प्रोनाउन को इसी तरीके से याद रखना है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। जिस तरीके से हम आपको बता रहे हैं इसी तरीके से आपको याद रखना है। यदि आप में से किसी को यदि अभी भी प्रोनाउन का टेबल याद नहीं हो तो प्लीज़ अभी भी आप याद कर लीजिए, आपके पास अभी भी मौका है, क्योंकि इसका फ़ायदा आपको क्वेश्चन टैग में मिलता है, इसका फ़ायदा आपको वॉइस में मिलता है, और सबसे ज़्यादा इसका फ़ायदा आपको कहाँ मिलता है, तो सबसे ज़्यादा प्रोनाउन के इस टेबल का यूज जैसे हमने लिखा है इसी फॉर्मेट में यूज होता हुआ दिखाई देगा आपको नरेशन में। और नरेशन में आप में से बहुत सारे बच्चों को दिक्कत सिर्फ और सिर्फ इस कारण से जान, जाती है क्योंकि वो प्रोनाउन के इस टेबल का ठीक तरीके से यूज़ करना नहीं जानते। इसी कारण से आप में से बहुत सारे बच्चों को नरेशन बनाने में सुविधा होती है, नरेशन आपको डिफिकल्ट लगता है। ठीक है, तो सबसे पहले कि आप इस प्रोनाउन के टेबल को याद कर लें, एक दिन में ये याद होगा नहीं। आप इसको कहीं भी किसी भी कागज़ के टुकड़े पर लिख लें। आप जहाँ कहीं भी आपका जो स्टडी का प्लेस हो, जहाँ कहीं भी ज़्यादातर टाइम आप बिताते हो, वहाँ पे आप इसको चिपका दें। उन सभी जगहों पे चिपका दें जहाँ आप मैक्सिमम टाइम स्पेंड करते हैं, खाते पीते सोते जगते, ठीक है, जहाँ कहीं भी आप ज़्यादा तर टाइम अपना स्पेंड करते हो वहाँ पे इसको चिपका दें। इसको देखते रहें, पढ़ते रहें, देखते देखते पढ़ते पढ़ते ये धीरे धीरे आपको याद हो जाएगा। और जब ये याद हो जाएगा तो आप देखिएगा नरेशन जब आप पढ़ेंगे, क्वेश्चन टैग जब आप पढ़ेंगे, वॉइस जब आप पढ़ेंगे तो कितने आसान तरीके से क्वेश्चन आपसे बनते हुए नजर आएंगे। ठीक है, इसी फॉर्मेट में याद करना भाई, आई माई माइन में जिस तरीके से हमने आपको प्रोनाउन के फर्स्ट लेक्चर में पढ़ाया था प्रोनाउन के टेबल को, तो यदि ये छूट गया हो तो प्रोनाउन के फर्स्ट लेक्चर को जरूर से देख लीजिएगा। ठीक है, अब आइए, ये क्या है यहाँ पे, ये है ऑब्जेक्टिव केस। कौन सा केस है? Objective case. अब ये ऑन क्या है? प्रेपोजिशन। प्रेपोजिशन के बाद ऑब्जेक्टिव केस आता है और देखिए यहाँ ऑब्जेक्टिव केस लगा हुआ है, तो ये भी सही और ये भी सही। ठीक है, अर्थात ये जो अंडरलाइन किया हुआ पार्ट था, सेंटेंस इंप्रूवमेंट का जो पार्ट था, वो बिल्कुल करेक्ट है। इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बन जाएगा? तो नो सब्सटीट्यूशन। देखिए नो सब्सटीट्यूशन लिखा हुआ भी आपके एग्जाम में कभी-कभी आता है और कभी-कभी क्या, ये देखिए रिसेंट टाइम में पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है, 2020 का। 21 की वैकेंसी तो अभी आई ही है, जिसका एग्जाम होगा आपका 22 में। ठीक है, और 21 की वैकेंसी भी अभी-अभी 22 में ही पब्लिश हुई है। अब यहाँ से आगे लेकर चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। यहाँ देखिए, यहाँ पे देखिए, we are yet living in the same house, हम लोग अभी भी इसी घर में रह रहे हैं। तो अभी भी का english येट नहीं होता, अभी भी के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो अभी भी के लिए हम लोग यूज़ करेंगे स्टिल। अब देखिए इस सेक्शन में एरर है, तो अब आप देख लीजिए आर लिविंग वाला जो सेक्शन हो वो आपका आंसर होगा। तो यहाँ पे आर है, लिविंग वाला यहाँ पे है, तो अपना आंसर क्या बना, अपना आंसर बन गया ऑप्शन नंबर डी। अब इस सेकंड वाले क्वेश्चन में चलते हैं। देखिए it is, ये देखिए is M R, is M R के साथ हम लोग बचपन से जानते हैं कौन सा फॉर्म यूज करते हैं, I N G form use करते हैं। ये देखिए आपके ऑप्शन में जितने भी ऑप्शन गिवन हैं, ये सारे के सारे ऑप्शन कौन से फॉर्मेट में गिवन है, I N G form में ही गिवन है। ठीक है, वर्ब के फोर्थ फॉर्म में ही गिवन है। अब आइए यहाँ पे यदि फॉर्म सेम है तो अब हमारा आंसर कैसे होगा, तो सेंस के आधार पे होगा। ठीक है, it is dash to see so many of our fellows Indians help the migrants in their struggle to go home. ठीक है, ये देखकर बड़ा दुख होता है, बड़ा दर्द होता है, बड़ा बुरा लगता है कि हमारे कई जो फेलोज हैं वो इंडियन माइग्रेंट्स जो हैं उनको अपने घर जाने में मदद करते हैं।
ठीक है। तो घर जाने के लिए उनको जो स्ट्रगल करना पड़ता है, जिसके कारण उनको दूसरे लोग मदद करते हैं या उनको मदद लेने की ज़रूरत होती है, ये देखते हुए इनको दुख होता है। अब दुख होना, चिंता होना, परेशान होना से रिलेटेड वर्ड आप ढूंढिए। रीयूनाइटिंग है नहीं, रिलीज का मतलब होता है टू एंजॉय, आनंद उठाना, आनंद लेना, मजा करना। रीयूनाइट आपको पता है, यूनाइट का मतलब, आ, मतलब एक यूनाइटेड होना, एकत्रित होना, ठीक है, एकजुट होना। सेवरिंग ये होगा नहीं, अब एक ही ऑप्शन बचता है हार्टेनिंग, ठीक है। तो इसका आंसर क्या बना, क्वेश्चन नंबर टू का आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ पे देखिए इन सारे क्वेश्चंस में हम लोगों को क्या करने की ज़रूरत है, तो इनको ज़रा सॉल्व करते हैं हम लोग। At the micro level the dialectical process of development in India has now heading. देखिए कैसे क्वेश्चन बेतुका तरीके से पूछा जाता है, कितना आसान पूछा जाता है, जिसको आप इजीली एकदम डिटेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले देखिए सेंटेंस में क्या लगा हुआ, नाउ लगा है। नाउ लगा हुआ है, सेंटेंस कहाँ रहेगा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में रहेगा। प्रेजेंट कंटिन्यूअस में रहेगा तो कंटिन्यूअस में क्या यूज करते हैं, वर्ब का फोर्थ फॉर्म यूज करते हैं, ये पार्ट करेक्ट हो गया। अब वर्ब के फोर्थ फॉर्म के पहले हम लोग कौन सा हेल्पिंग वर्ब यूज करते हैं, इज एम आर का यूज करते हैं। अब इंडिया है, इंडिया कैसा है, सिंगुलर है, तो यहाँ हैज की जगह में क्या यूज करना होगा, हमें यूज करना होगा इसका। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो हमारा आंसर, करेक्ट आंसर क्या बनेगा, इज नाउ हीडिंग, ठीक है। अब इसका ऑप्शन आप ढूंढ लीजिए, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। न्यू टाउनशिप्स हैज कमिंग। अब देखिए हैज कमिंग होगा नहीं, सीधी बात है, हैज कमिंग की जगह हम क्या कर लें, इज कमिंग कर लें। अच्छा टाउनशिप्स है तो आर होगा, टाउनशिप्स है तो क्या होगा, आर होगा। तो हैज की जगह हम लोग क्या यूज कर लें, हैव, हैव कमिंग अप, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। I worry that social media is killing creativity. अब देखिए सोशल मीडिया जो है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, बहुत सारे ऐसे सोशल मीडिया हैं या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पे जाके हम लोग अपना ज़्यादातर टाइम स्पेंड करते हैं, ठीक है, चाहे हम हो, आप हो, या आज के डेट में कोई भी यूथ हो, ठीक है, जिनको, अ, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स यूज़ करने आते हैं और जो कन्वीनियंट होते हैं। जो कन्वीनियंट नहीं है, गांव का बच्चा भी, आ, आज के डेट में मैक्सिमम टाइम कहाँ स्पेंड करता है, यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे वगैरह वगैरह, ठीक है। अब ज़रा ध्यान से आप देखिए, सोचिए, समझिए। आप ज़्यादातर टाइम यदि मोबाइल पे देंगे, कंप्यूटर पे देंगे तो आपकी फिजिकल एक्टिविटी होगी नहीं होगी। तो ये जो सोशल मीडिया है, इसका यूज़ हम लोग जब करते हैं तो हमारी आपकी जो क्रिएटिविटी है, जो फिजिकल एक्टिविटी है, वो क्या हो जाती है, रुक जाती है, ख़त्म हो जाती है। वो यहाँ पे लिखा हुआ है। तो अब देखिए, I worry that social media is killing, तो यहाँ पे कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस क्वेश्चन में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं, ये वाला सेक्शन कैसा है, करेक्ट है। तो हमारा आंसर क्या बनेगा, हमारा आंसर बनेगा नो इम्प्रूवमेंट। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। I cook almost every day, हम लगभग हर दिन कुक करते हैं, खाना बनाते हैं। But even the thought of producing that quantum of food, लेकिन ज़रा सोचिए कि इतने बड़ी मात्रा में जो खाना बनाना है Daunting for me. अब जरा यहाँ देखिए, ये जो डॉन्ट है, डॉन्ट फॉर मी, इतना ज़्यादा अगर आपको खाना बनाना, बड़ी मात्रा में खाना बनाओ, जैसे मान लीजिए हम में से बहुत सारे लोग, हमारे आपके बीच से बहुत सारे ऐसे लोग हैं मेल फीमेल जो खुद से खाना बनाना जानते हैं, ठीक है। लेकिन आपको दो लोगों चार लोगों तक बनाना होता तो ठीक है, लेकिन यदि आपको कहा जाए कि आप पचास आदमी का खाना बनाइए, तो इतने ढेर सारे जो फूड आइटम्स होंगे उनको देख के ही आपके अंदर आ, क्या हो जाएगा भाई, तो निराशा हो जाएगी, बाप रे बाप इतना सारा खाना हम कैसे बनाएं, है ना। होता है, हम सबों के साथ होता है, चाहे आप मेल हो या फीमेल हो, कॉमन प्रॉब्लम है, ठीक है। तो अब देखिए ये क्या होगा भाई, अब यहाँ पे हम लोगों को क्या करने की ज़रूरत है, तो इतना सारा खाना देखते ही हम लोग क्या हो जाते हैं, डर जाते हैं, भयभीत हो जाते हैं, निराश हो जाते हैं, हताश हो जाते हैं, घबरा जाते हैं, ठीक है। अब इससे रिलेटेड आप ऑप्शन जरा ढूंढिए। ये देखिए वॉज, तो प्रेजेंट को छोड़ के यहाँ चला गया पास्ट में, ये होगा नहीं। अब चूंकि ये डोंट का यूज होगा नहीं, डोंट गलत है इसलिए नो इंप्रूवमेंट होगा नहीं। अब ये देखिए हैज़ के साथ वो का I N G form आता नहीं, इसलिए ये भी गलत, और सिंपली is. देखिए ये कुछ ऐसे क्वेश्चन है जिसके सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन को देख के बिना क्वेश्चन को पढ़े हुए भी आप ऐसे क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं, ठीक है। वॉज के साथ डॉन्टेड कब आएगा भाई, तो तब आएगा जब ये पैसिव में होगा। नो इम्प्रूवमेंट होगा नहीं क्योंकि फूड क्या है, ऐसे भी सिंगुलर है, ठीक है, तो सिंगुलर है, ये क्वांटम ऑफ फूड है, तो ये क्या है, ये सिंगुलर है, सिंगुलर है, तो यदि अगर प्रेजेंट में होता तो डोंट में एस लगा होता, डोंट में एस नहीं लगा है, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म नहीं है, तो ये गलत है। अब हैज़ के साथ I N G आता नहीं इसलिए ये होगा नहीं। अब एक ही ऑप्शन आपको बचता है is daunting. बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके से बिल्कुल आसान आसानी से और ऐसे क्वेश्चन को आप आसानी से बना सकते हैं। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन ऊपर वाला, टूरिस्ट हैव स्टिल कम। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या दिखाई दिया, यहाँ पे आपको दिखाई दिया स्टिल, स्टिल दिखाई दिया तो ना तो हैव होगा ना तो कम होगा। देखिए क्वेश्चन का सेटिंग देखिए कितना बढ़िया है। यहाँ पे हैव के साथ कम यानी कि ये वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज कर लिया गया, और हैज have had के साथ हम लोग क्या यूज करते हैं, वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करते हैं। तो सेंटेंस देखने में बिल्कुल सही लग रहा है, लेकिन ध्यान ये देना है कि सेंटेंस में क्या लगा हुआ है, स्टिल लगा हुआ है। स्टिल लगा हुआ है तो सेंटेंस कहाँ लिखा जाएगा, सेंटेंस लिखा जाएगा प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। कहाँ लिखा जाएगा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में लिखा जाएगा, ठीक है। चलिए तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस में हम लोग इसको लेकर चलते हैं। तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस में हम लोग क्या लिखेंगे, तो टूरिस्ट में देखिए एस, टूरिस्ट में देखिए एस लगा हुआ है, टूरिस्ट कैसा है, तो टूरिस्ट है प्लूरल, तो यहाँ हम लोग क्या यूज़ करेंगे, आर का यूज़ करेंगे। टूरिस्ट आर स्टिल, अब कम की जगह क्या यूज़ करेंगे, कमिंग। क्या यूज़ करेंगे, कमिंग। अब रिलेटेड ऑप्शन आप ढूंढ लीजिए, are still coming, option number A. अब इस क्वेश्चन को बनाने के लिए हम लोगों को चलना होगा प्रेजेंट कंटिन्यूअस के उसी शॉकिंग सेक्शन में, उसी शॉकिंग सेक्शन में जिससे जब भी कभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो हम में से मैक्सिमम लोग गलत कर बैठते हैं। तो गलती न करें, इसके लिए हम आपको लेकर चलते हैं बोर्ड की तरफ और पहले इनके कॉन्सेप्ट को सीखते हैं।
देखिए ये क्या है, तो वर्ब यहाँ पे हम आपको बताते चले कि वर्ब दो प्रकार के होते हैं। जैसे हम आपसे कहें रन, हम आपसे कहें राइट, तो आप यदि राइटिंग करते हैं, हम यदि राइटिंग करते हैं तो हाथ हिलता है, मूवमेंट होती है, ठीक है। यानी कि इसको कहते हैं डायनेमिक वर्ब। ऐसे वर्ब को हम लोग कहते हैं डायनेमिक वर्ब, ठीक है। कुछ ऐसे वर्ब होते हैं जिसमें कोई मूवमेंट नहीं होता, उसको हम लोग कहते हैं स्टेटिव वर्ब। क्या कहते हैं? स्टेटिव वर्ब कहते हैं, ठीक है। बोलचाल की भाषा में काम चलाने के लिए हम पर्सनली, हम खुद उसको कहेंगे वर्ब ऑफ परसेप्शन। अब वर्ब ऑफ परसेप्शन क्या होता है भाई? तो वर्ब ऑफ परसेप्शन ऐसे वर्ब होते हैं जो आपके सेंस ऑर्गन से जुड़े होते हैं। जैसे हम सब लोग बचपन से जानते हैं कि हमारे आपके शरीर में कितनी ज्ञानेंद्रियां होती हैं भाई, पांच होती हैं, फाइव सेंस ऑर्गन्स होते हैं। तो फाइव सेंस ऑर्गन से जुड़ा हुआ कोई भी वर्ब हो, अब इन वर्ब से जो आपके सेंस ऑर्गन से जुड़े होते हैं, आपके इमोशन से, आपके फीलिंग से, आपके मेंटल एक्टिविटी से जुड़े होते हैं, पॉसेशन से जुड़े होते हैं, ऐसे वर्ब से किसी काम के करने या होने का सेंस एक्सप्रेस नहीं होता, इसमें कोई मूवमेंट इंक्लूड नहीं होता। जैसे हम कहें थिंक, थिंक मतलब सोचना। हम यदि सोच रहे हैं तो ज़रा सोचिए, हम सोते सोते भी सोच सकते हैं, हम बैठे बैठे भी सोच सकते हैं, आपको पढ़ाते पढ़ाते भी सोच सकते हैं। तो सोचने में आप कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते, ये कैसी एक्टिविटी है? मेंटल एक्टिविटी है। बात समझ में आ रही है? आप यदि रिमेंबर करते हैं तो किसी चीज़ को रिमेंबर करेंगे, नो करेंगे, नो मतलब जानना, के एन ओ डब्ल्यू नो मतलब जानना, किसी चीज़ को आप जानेंगे। जैसे आप कहीं मेरे इमेज को देखेंगे, फोटो को देखें, वीडियो को देखें, देख के यदि आप पहचान जानते हैं कि ये अजीत सर हैं या नहीं पहचानते हैं, इसका सीधा संबंध किससे? आपके माइंड से। आपके माइंड में, ब्रेन में यदि हमारा इमेज पहले से है, उससे जुड़ी हुई बातें यदि पहले से है तो आप उसको पहचानेंगे, और नहीं है तो आप नहीं पहचानेंगे। बात समझ में आ रही है? तो ये कुछ ऐसे वर्ब होते हैं जिनसे आपके मेंटल वर्ब का सेंस एक्सप्रेस होता है, जो आपके मेंटल एक्टिविटी से जुड़े हुए होते हैं, जो आपके सेंस ऑर्गन से जुड़े हुए होते हैं। अब ग्रामर क्या कहता है? ग्रामर कहता है, अब पहले थोड़ा सा इसको हम आपको दिखाते चले कि ये हैं कौन-कौन से। ऐसे ढेर सारे वर्ब हैं और उनमें से हम उन वर्ब की भी चर्चा करते चले, आपको बताते चले कि इनमें से कौन-कौन से वो वर्ब हैं जो आपके एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं, रिपीट होते हुए दिखाते हैं। ये देखिए, इसी को अलग-अलग क्राइटेरिया में बांटा गया। जो स्टेटिव वर्ब हैं तो इसको अलग-अलग क्राइटेरिया में बांटा गया। कुछ को कहा गया वर्ब ऑफ परसेप्शन, जिसको हम लोग अनुभव करते हैं, बोध करते हैं, ठीक है। थिंकिंग जिसको हम लोग सोचते हैं। ये देखिए पॉसेशन, जिससे आपका संबंध, अधिकार एक्सप्रेस होता है। कुछ और भी हैं, देखिए ये स्टेट ऑफ माइंड जो आपके मेंटल एक्टिविटी से जुड़े हुए हैं।
ये सभी कुल मिला के एक ही हैं। अब क्या है, इसको जरा आप ध्यान से देखिए। यदि हम कहें कि आई हैव फोर ब्रदर्स, तो जैसे हम हिंदी में कहते हैं कि मेरे चार भाई हैं, ठीक है, तो आप सिंपली कहते हैं कि आई हैव फोर ब्रदर्स, ठीक है। अब हम कहें कि कोई भी हीरो हो, हीरोइन हो, कोई भी जो आज के डेट में पॉपुलर हो, हम कहें कि उसके बहुत बड़े फैन फॉलोइंग है, ठीक है, तो ही और she is having a large fan following, तो ये क्या हो जाएगा, गलत होगा। कैसे गलत होगा अब ये भी हम आपको सिखाएंगे। तो सबसे पहले हम आपको यहाँ पे आइडेंटिफाई करवाते चले कि इनमें से वो कौन-कौन से वर्ब हैं जो बार-बार आपके एग्जाम में रिपीट होते हैं, जो बार-बार आपसे पूछा जाता है। स्मेल, अपीयर, फिर ये देखिए, अ, ये हेट कभी-कभी मिलेगा, लव, ये बिलीव बहुत मिलेगा, लाइक, डिसलाइक, होप, ये सब बहुत पूछे जाएंगे, बिलोंग, हैव, ओन, पॉसेस, ये चारों मिलेगा, ठीक है। <clears throat> इसको आप नोट कर लेंगे अपने कॉपी में, इसको याद रखने का प्रयास करेंगे, ठीक है। कभी-कभी डाउट भी आपको दिखाई पड़ता है, कभी-कभी। चलिए इसके बाद हम आपको नेक्स्ट स्लाइड में लेकर चलते हैं और यहाँ भी जो इम्पोर्टेंट वर्ब हैं जो आपके एग्जाम में बार-बार रिपीट करते हैं, इसको भी हम आपको नोट करवाते चले। Think, know, feel, remember, suppose, understand, ये कुछ ऐसे वर्ब हैं जो बार-बार आपके एग्जाम में दिखाई पड़ते हैं। अब इनका ग्रामर का क्या कॉन्सेप्ट है, आइए इसकी तरफ हम चलें और इसके लिए हम आपको लेकर चलते हैं फिर से बोर्ड पे। ग्रामर कहता है कि ऐसे किसी भी वर्ब में, ऐसे किसी भी वर्ब में, चाहे वो वर्ब ऑफ परसेप्शन हो, स्टेट ऑफ माइंड हो, जो भी हो, फीलिंग हो, हम इन सबों को कंबाइंड रूप से वर्ब ऑफ परसेप्शन कहेंगे हम, ठीक है। ये हमारी आदत है। तो ऐसे किसी भी वर्ब ऑफ परसेप्शन में आप कभी भी आई एन जी लगाकर, क्या लगाकर, आई एन जी लगाकर, आप ऐसे किसी भी वर्ब में आई एन जी लगाकर इसका यूज कभी भी किसी भी कंटिन्यूअस में नहीं कर सकते। यही है इनका कॉन्सेप्ट। आप ऐसे किसी भी वर्ब में आई एन जी लगाकर इसका यूज किसी भी टाइप के कंटिन्यूअस में नहीं कर सकते। अब हम यहाँ पे स्पीड को स्लो करके आपको बताएंगे ताकि आप इसको ठीक से समझ सकें। अब देखिए ये है क्या, ये क्या है, इसको ठीक से समझिए। किसी भी कंटिन्यूअस में नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपके मानना क्या है, आप यदि ध्यान दिए होंगे तो आप याद कीजिए ज़रा सा, आपके टीवी के स्क्रीन पे एक ऐड आता था, ठीक है। एक शराब की बोतल होती थी, उस कंपनी का नाम हम नहीं लेना चाहते हैं इसलिए, अ, हम उसको अवॉइड कर रहे हैं, इसलिए हम उसका नाम नहीं ले रहे। आप याद कीजिए आपके टीवी के स्क्रीन पे, अ, कुछ समय पहले, कुछ वर्षों पहले एक ऐड आता था, ठीक है, और एक बड़ा सा शराब का बोतल होता था, एक सुंदर सी लड़की आती थी और उसको ऐसे टच करती थी और बोलती थी आई एम लविंग इट. अब आप ज़रा ध्यान दीजिए, I am loving, I am loving it, ठीक है। अब देखिए ये जो लव है, ये लविंग कहाँ से बना भाई, तो ये लविंग बना लव से। अब ये जो लव है ये क्या है, ये वर्ब ऑफ परसेप्शन, ठीक है।
फीलिंग, इमोशन। अब ये देखिए जो लव है इसमें आईएनजी नहीं लगेगा, तो ये जो सेंटेंस है दिखने में देखिए बिल्कुल सही लग रहा है, दिखने में ये सेंटेंस कैसा है, बिल्कुल करेक्ट है, दिखने में बिल्कुल करेक्ट है। इस बात को आप ठीक से समझिए। क्यों करेक्ट है भाई? क्योंकि कंटिन्यूअस का स्ट्रक्चर ही होता है, is M R, is M R के साथ I N G, is M R के साथ I N G form लगा हुआ है, तो सेंटेंस कैसा दिख रहा है, करेक्ट दिख रहा है। बट ये सेंटेंस रियली कैसा है, इनकरेक्ट है। अब आप में से कई लोगों को यहाँ पे डाउट होगा, पता नहीं सर को आता भी है या नहीं आता। भाई चूंकि ये कॉन्सेप्ट आपके एग्जाम में पूछा जाता है, जब भी पूछा जाता है आप में से मैक्सिमम बच्चे गलती यहाँ पे करते हैं, इसलिए यहाँ पे अवेयर होने की, यहाँ पे कंसंट्रेट करने की ज़रूरत है। तो बिल्कुल यहाँ पे ध्यान दीजिए कैसे इसको सॉल्व करेंगे, क्या है इनका कॉन्सेप्ट। तो अब ग्रामर हमारा कहता है कि यदि कोई भी सेंटेंस किसी भी कंटिन्यूअस में लिखा हो, किसमें लिखा हो, सिंपली कंटिन्यूअस में लिखा हो, किसमें, कंटिन्यूअस में, ऐसे किसी भी वर्ब ऑफ परसेप्शन जो भी अभी हमने आपको मार्क करवाया, उनमें से कोई भी वर्ब किसी भी सिंपली कंटिन्यूअस में हो, चाहे वो प्रेजेंट कंटिन्यूअस में हो, चाहे वो पास्ट कंटिन्यूअस में हो, चाहे वो फ्यूचर कंटिन्यूअस में हो, सिंपली किसी भी tense के कंटिन्यूअस में हो, तो हम लोग इसको चेंज कर देंगे इंडिफिनिट में। किसमें चेंज करेंगे? तो हम लोग इसको चेंज करेंगे इंडिफिनिट में, ठीक है। और यदि वो किसी भी tense के परफेक्ट कंटिन्यूअस में लिखा हुआ हो, किसमें लिखा हुआ हो, परफेक्ट कंटिन्यूअस में, परफेक्ट कंटिन्यूअस में लिखा हुआ हो, तो उसको हम लोग चेंज करेंगे परफेक्ट में। किसमें चेंज करेंगे? तो हम लोग उसको चेंज कर देंगे परफेक्ट में। ये बात आप ठीक से समझिए। यदि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में लिखा हो तो चेंज करेंगे प्रेजेंट परफेक्ट में, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में लिखा हो तो चेंज करेंगे पास्ट परफेक्ट में, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस में लिखा हो तो चेंज करेंगे फ्यूचर परफेक्ट में। सिंस फॉर लगा रहेगा लेकिन फिर भी वो लिखा जाएगा परफेक्ट में। बात समझ में आ रही है? इस रूल के अकॉर्डिंग ये देखिए जो गिवन सेंटेंस है ये कहाँ लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस में होगा तो चेंज करेंगे प्रेजेंट इंडिफिनिट में, पास्ट कंटिन्यूअस में होगा तो पास्ट इंडिफिनिट में, फ्यूचर कंटिन्यूअस में होगा तो फ्यूचर इंडिफिनिट में। चूंकि ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस में है इसलिए इस सेंटेंस को करेक्ट करके हमें क्या लिखना होगा, तो इसकी जगह हमें लिखना होगा I love it. ये बात समझ में आई कि नहीं? ये बेहद इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था, ठीक है। तो आइए अब इस कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद इन सारे कॉन्सेप्ट पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करना शुरू करते हैं। अब हम आपको लेकर चलते हैं सीधा स्लाइड की तरफ। यहाँ देखिए इन सारे वर्ब ऑफ परसेप्शन को सीखने के पहले यहाँ पे I am having, ये हैव क्या था, वर्ब ऑफ पॉसेशन, ठीक है। हैव का मतलब होता है रखना या होना। तो यहाँ पे एम हैविंग का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस में है, हम लोग इसको चेंज करेंगे प्रेजेंट इंडिफिनिट में। तो आई के साथ हम लोग क्या यूज़ करते हैं, हैव यूज़ करते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बनेगा, तो इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट इस क्वेश्चन के बाद आगे चलते हैं, कुछ और क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए रश्मिका इज हैविंग तो इज हैविंग की जगह क्या हो जाएगा? हैज़, क्योंकि रश्मिका कैसी है? सिंगुलर, तो सिंगुलर है इसलिए यहाँ पे यूज करेंगे वर्ब का फिफ्थ फॉर्म प्रेजेंट इंडेफिनिट में, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, प्लूरल सब्जेक्ट के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो यहाँ हो जाएगा इज हैविंग की जगह हैज़। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन में चलते हैं, आई एम हैविंग। अब ये कॉन्सेप्ट आप समझ चुके हैं तो हैविंग का क्वेश्चन हम छोड़ रहे हैं। थर्ड क्वेश्चन में देखिए आई एम हियरिंग, ये हियर वही है वर्ब ऑफ परसेप्शन, तो एम हियरिंग की जगह क्या हो जाएगा? हियर। इस फोर्थ क्वेश्चन में चलिए, यहाँ पे देखिए I am liking, I am liking की जगह क्या हो जाएगा? I like. I am liking की जगह क्या हो जाएगा? लाइक। इस क्वेश्चन में देखिए आई एम थिंकिंग की जगह थिंक, आई एम थिंकिंग की जगह थिंक। क्लियर है? कुछ और क्वेश्चन जरा देखिए यहाँ पे, फिर ये आर लाइकिंग है, इज लविंग है। अब ये देखिए इज लविंग, ये दोनों कॉन्सेप्ट हम लोग पहले डील कर चुके हैं, इसलिए ये क्वेश्चन हम आपके लिए छोड़ देते हैं। यहाँ पे देखिए इज नॉट इवन अंडरस्टैंडिंग। अब देखिए अंडरस्टैंडिंग, अंडरस्टैंड में I N G नहीं लगाते हैं, ये वर्ब ऑफ परसेप्शन है, स्टेट ऑफ माइंड को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे अ हाई स्कूल स्टूडेंट के साथ हम लोग क्या यूज़ करेंगे भाई? नॉट लगा हुआ है तो प्रेजेंट इंडेफिनिट में कन्वर्ट करेंगे, डू डज का यूज़ करना पड़ेगा। तो सिंगुलर सब्जेक्ट है स्टूडेंट, स्टूडेंट के साथ क्या यूज़ करेंगे? डज। तो सबसे पहले आप डज ढूंढ लीजिए। ये देखिए एक ही ऑप्शन है डज वाला, option number A does not understand even. ठीक है, बात समझ में आई, तो डज वाला हमारा आंसर हो गया। नेक्स्ट कुछ और क्वेश्चन देखें। अब इन सारे क्वेश्चन को आप खुद से बना सकते हैं, ये सारे हैविंग वाले हैं। यहाँ पे देखिए we earnestly believe that you will visit, ठीक है। अभी देखिए वी के साथ क्या लगा हुआ है? बिलीव, तो बिलीव है तो ठीक है। अब इसमें बिलीव में हम I N G नहीं लगा सकते। अब ये देखिए बिलीविंग ऑप्शन पहले ही गलत हो गया, कुड के साथ नॉट बिलीव, यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। सेंटेंस का मीनिंग जरा हम लोग देखें, मे भी क्या कहता है सेंटेंस, इसको भी थोड़ा हम लोग समझते चलें। We earnestly believe that you will visit our relatives during your forthcoming trip to Bombay. तो ठीक है, सेंटेंस में कहीं कोई गलती नहीं है। इस सेंटेंस में हमारा आंसर क्या बनेगा? तो आंसर बनेगा option number D, no improvement. Next अगले क्वेश्चन में चलें। यहाँ पे ढेर सारे क्वेश्चन हैं जिनको आप खुद से बनाएंगे और बना के इन सारे क्वेश्चन का आंसर आप कहाँ करेंगे? तो हमारे कमेंट बॉक्स में करेंगे। ये लास्ट वाला क्वेश्चन जरा देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है आर नॉट बिलोंगिंग। तो आर नॉट बिलोंगिंग की जगह हम लोग क्या लिखेंगे? चूंकि सब्जेक्ट है प्लूरल दे है, तो हम लोग यहाँ यूज करेंगे do not belong. Are not belonging की जगह क्या यूज करेंगे? Do not belong. बात समझ में आ रही है? तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो वर्ब ऑफ परसेप्शन के, जिसको आप आसानी से बना सकते हैं। अब हम आपको लेकर चलते हैं सीधा प्रेजेंट परफेक्ट की तरफ। कहाँ चले हम लोग? तो अब हम लोग चलेंगे प्रेजेंट परफेक्ट की तरफ। चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग प्रेजेंट परफेक्ट की।
तो देखिए सेंटेंस यदि पॉजिटिव हो तो पहले फॉर्मेट का यूज़ करेंगे, पहले स्ट्रक्चर का यूज़ करेंगे। सेंटेंस यदि नेगेटिव हो तो सेकंड वाले स्ट्रक्चर का यूज़ करेंगे। सेंटेंस यदि इंटरोगेटिव हो बट पॉजिटिव हो तो हम लोग थर्ड वाले स्ट्रक्चर का यूज़ करेंगे। सेंटेंस यदि इंटरोगेटिव बट नेगेटिव हो तो फोर्थ वाले स्ट्रक्चर का यूज़ करेंगे। सेंटेंस यदि डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव हो बट पॉजिटिव हो तो फिफ्थ वाले स्ट्रक्चर का यूज़ करेंगे। डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव हो बट सेंटेंस नेगेटिव हो तो फिर सिक्स्थ वाले स्ट्रक्चर का यूज़ हम लोग करेंगे, लास्ट वाले स्ट्रक्चर का यूज़ करेंगे। अब इसके बारे में आपने बचपन से क्या पढ़ा है? यदि किसी सेंटेंस के लास्ट में चुका है, चुकी है, चुके हैं, इस तरीके के वर्ड अवेलेबल हों तो हम लोग उसको रखते हैं प्रेजेंट परफेक्ट में। यही हम सबने पढ़ा है। अब सबसे पहले आप यहाँ पे ज़रा समझने का प्रयास कीजिए, क्या समझेंगे हम लोग भाई? तो सबसे पहले आप ये समझिए कि परफेक्ट का मीनिंग क्या होता है। परफेक्ट का मीनिंग होता है कंप्लीट, जो पूरा हो गया या अपने आप में कंप्लीट हो, ठीक है, तो उसको हम लोग कहते हैं परफेक्ट। अब चूंकि हम लोग tense पढ़ रहे हैं, tense हम लोग क्या पढ़ते हैं, तो वर्ब के फॉर्म को पढ़ते हैं। तो ऐसा कोई भी काम जो कंप्लीट हो चुका हो और वो प्रेजेंट से बिलोंग करता हो तो उसको हम लोग रखते हैं प्रेजेंट परफेक्ट में। यही हम सब लोग बचपन से पढ़े। तो आइए इन सारे स्ट्रक्चर पर बेस्ड कुछ सेंटेंस बेस्ड एग्जाम्पल ले लिया जाए। ये रहे कुछ सेंटेंस बेस्ड एग्जाम्पल आपके स्ट्रक्चर पर आधारित, ठीक है, तो इनको आप लोग देख लीजिए। अब इसके बाद हम आपको लेकर चलते हैं कि इस प्रेजेंट परफेक्ट से रिलेटेड ग्रामर के वो कौन-कौन से रूल्स एंड कॉन्सेप्ट हैं जिस पर बेस्ड क्वेश्चन आपके SSC exam में बार-बार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम आपको लेकर चलते हैं रूल्स की तरफ। इनका रूल्स क्या है ये जरा समझिए हम लोग। देखिए, यदि किसी भी सेंटेंस में रिसेंटली, यदि किसी भी सेंटेंस में recently, lately, ever, never, ever, never ये सब लगा हो, येट लगा हो, लेकिन येट कहाँ लगा हो तो सेंटेंस के आखिर में लगा हो, सेंटेंस नेगेटिव हो। येट का यूज़ कहाँ करते हैं इसको विशेष रूप से समझने की ज़रूरत है। तो येट का यूज़ हम लोग करते हैं नेगेटिव प्रेजेंट परफेक्ट के लास्ट में, ठीक है। तो सेंटेंस यदि प्रेजेंट परफेक्ट में हो, नेगेटिव हो, तो ये कहाँ अपीयर होगा, सेंटेंस के लास्ट में, ठीक है। या ये लास्ट में लगा हो तो हम लोग प्रेफर करते हैं कि सेंटेंस को रखें नेगेटिव प्रेजेंट परफेक्ट में, ठीक है। फिर आगे ऑलरेडी लगा हो, ऑलरेडी लगा हो, जस्ट नाउ लगा हो, जस्ट नाउ लगा हो, जस्ट नाउ लगा हो, ठीक है, सो फार लगा हो, सो फार एटसेट्रा, ऐसे वर्ड यदि किसी भी सेंटेंस में आपको दिखाई दें, यदि किसी भी सेंटेंस में already, recently, lately, so far, yet ये सब लगा हुआ हो तो वो सेंटेंस कहाँ रखा जाता है, तो उस सेंटेंस को हम लोग रखते हैं प्रेजेंट परफेक्ट में। कहाँ रखते हैं? प्रेजेंट परफेक्ट में रखते हैं, ठीक है। अब आइए इनका कुछ एग्जाम्पल होना चाहिए। जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, he has not done it yet, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ये हैज़ हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आया और प्रेजेंट परफेक्ट का मतलब ये होता है हैज़ या हैव हो उसके साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म हो, ठीक है। इसके साथ देखिए ये येट कहाँ दिखाई दे रहा है? सेंटेंस के लास्ट में, तो ये सेंटेंस कैसा है? बिल्कुल सही है। Next, he has finished, finished his task, task so far, ठीक है। अब देखिए इस सेंटेंस में आपको क्या दिखाई दे रहा है? सो फार। क्या दिखाई दे रहा है? सो फार। सो फार दिखाई दे रहा है, तो ये क्या है? हैज हैव है, हैज हैव के साथ क्या आया? वर्ब का थर्ड फॉर्म, अर्थात ये कहाँ चला गया? तो ये चला गया प्रेजेंट परफेक्ट में, तो सेंटेंस करेक्ट, ठीक है। तो ये दो बातें आपके एग्जाम में पूछी जाती है। तो इससे बेस्ड कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो सबसे पहले आप प्रेजेंट परफेक्ट के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मेंटली खुद को प्रिपेयर कर लीजिए कि हैज़ हैव के साथ क्या आता है, तो हमेशा और हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। कहाँ? एक्टिव में। यदि पैसिव होगा तो हैज़ हैव के साथ बिन, बिन के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो एक्टिव होगा कि पैसिव होगा ये पहचानना हमने आपको tense के फर्स्ट लेक्चर में ही बता रखा है पहले से, ठीक है। तो आप उसको थोड़ा रिमाइंड कर लीजिए या उसको याद रखने का प्रयास कीजिए, ठीक है, तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो सबसे पहले इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाएगा, फिर अभी जो हमने आपको रूल बताया उस रूल पे बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाएगा, और फिर अभी थोड़ी देर पहले प्रेजेंट कंटिन्यूअस जब हम पढ़ा रहे थे तो उसमें वर्ब ऑफ परसेप्शन का जो कॉन्सेप्ट हमने आपको बताया था, वहाँ पे हमने आपको बताया था कि उस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक और कॉन्सेप्ट है जिस पर बेस्ड आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आइए हम लोग उसके भी चर्चा करते चलें। आप देखेंगे कि हैज़ हैव के साथ हैज़ हो या हैव हो, चूँकि प्रेजेंट परफेक्ट की बात करें इसलिए हैज़ हैव, पास्ट पर भी यही सेम रूल अप्लाइड होता है, बस वहाँ पे कॉन्सेप्ट यही है कि हैज़ हैव की जगह वहाँ पास्ट परफेक्ट में हम लोग यूज़ करते हैं हैड का। इनके साथ आपको कभी-कभी सिर्फ और सिर्फ बिन दिखाई देता है, और तब ऐसी अवस्था में हम में से बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि आपका माइंडसेट कुछ इस तरीके से बना हुआ है। क्या बना हुआ है भाई? तो आपका माइंडसेट बना हुआ है has have plus been plus I N G form.
ठीक है, अर्थात प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में आप चले जाते हैं। ठीक है, तो यदि टाइम इंडिकेटिंग वर्ड लगा हो नहीं लगा हो हमें इससे कोई मतलब नहीं है। आप यहाँ पे थोड़ा सा खुद को कंसंट्रेट करें। बिन का यूज़ कब करते हैं, सबसे पहले आप ये सीखिए। कोई भी काम किसी भी समय में स्टार्ट होकर बिना रुके लगातार कंटिन्यू अनइंटरप्टेड अनइंटरप्टेड लगातार लंबे समय तक चलता रहा हो तो ऐसे सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग हैज़ हैव के साथ यूज़ करते हैं बिन का। और बिन क्या है भाई, तो बिन है वर्ब का थर्ड फॉर्म। और आप याद कीजिए हैज़ हैव के साथ वो आपका थर्ड फॉर्म हो तो हमने आपको tense के फर्स्ट लेक्चर में भी बताया था और आप सब लोग बचपन से भी जानते हैं। आज अभी थोड़ी देर पहले परफेक्ट के स्ट्रक्चर में भी आपने देखा हैज़ हैव के साथ वो आपका थर्ड फॉर्म आता है तो वो कहाँ होता है, वो होता है प्रेजेंट परफेक्ट में। बात समझ में आ रही है? तो आइए अब इन सभी रूल्स को जानने के बाद हम लोग चलेंगे क्वेश्चन को सॉल्व करने। और क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले एक और क्वेश्चन हम आपको समझाते चलें जो आपके एग्जाम में पूछा गया है। अब क्या क्वेश्चन है भाई, आइए सबसे पहले हम वो आपको दिखाते चलें। एक क्वेश्चन था, have you, have you, have you, यहाँ पे फीलर है, बिन टू कुर्फी, कुर्फी। अब ऑप्शन नंबर ए है गो, ऑप्शन नंबर बी है वेंट, ऑप्शन नंबर सी है एवर, ऑप्शन नंबर डी है नेवर। ये आपके एसएससी प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे देखिए इसका आंसर क्या बनता है, एवर। अब देखिए एवर का यूज़ भी होता है, नेवर का यूज़ भी होता है। अब मान लीजिए हम यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी में आपको गॉन दे दें, ठीक है, तो यदि गॉन दे दें तो आप में से किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट नहीं होगा, ठीक है। आप सब लोग क्या करेंगे, have you gone been to Kurphi. अब जैसे ही आप यहाँ पे गॉन उठा के डालेंगे ये ग्रामर का एरर बन जाएगा, ठीक है। अब आप गॉन यूज क्यों करते हैं, क्योंकि हैव के साथ क्या था, वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। और भाई ये जो बिन है ये भी तो पहले से वर्ब का थर्ड फॉर्म है। अब यहाँ पे आपके मन में डाउट होगा ये क्या चल रहा है भाई, आप इसको ठीक से समझिए। ये जो एवर है, एवर के दो मीनिंग होते हैं। एवर के कितने मीनिंग होते हैं, दो मीनिंग होते हैं। कौन कौन सा? एवर का पहला मीनिंग होता है ऑलवेज। एवर का पहला मीनिंग क्या होता है, ऑलवेज। जैसे आपने गाना सुना, इश्क हमेशा हमेशा रहेगा, ऑलवेज, एवर, ठीक है। अब तो फॉर एवर आपने सुना भी है, ठीक है। तो एवर का एक मीनिंग होता है ऑलवेज, हमेशा। एवर का दूसरा मीनिंग होता है कभी, क्या कभी, क्या मीनिंग होता है? कभी, सेल्डम वाले केस में, ठीक है। अब जरा देखिए इस क्वेश्चन को हम ठीक करके आपको समझाने का प्रयास करते हैं और इसको हम थोड़ा यहाँ से रिमूव करते हैं। देखिए अब यहाँ पे हम लोग जैसे ही यूज़ करते हैं have you ever been to, अब यहाँ पे देखिए जो बिन टू होता है, इस बिन टू का मीनिंग होता है गॉन। बिन टू का मीनिंग क्या होता है? गॉन, ठीक है। या आप दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि यहाँ पे बिन का मीनिंग क्या है? गॉन। अब आप जरा यहाँ पे ठीक से समझने का प्रयास कीजिए। हम एक बार फिर से इसको यहाँ से डिलीट करते हैं और अब सेम सेंटेंस हम यहाँ पे लिख रहे हैं, have you, have you ever gone to Kurfi. Kurfi जगह का नाम है भाई, जैसे शिमला है, मनाली हम लोग जाते रहते हैं, ठीक है। अब देखिए यदि ये सेंटेंस यहाँ पे बिन की जगह हम गॉन लिख दें तो ये सेंटेंस क्या हो गया? बिल्कुल करेक्ट हो गया। अब आप में से किसी भी बच्चे को एक भी परसेंट इसमें कोई भी डाउट नहीं होगा, ठीक है। तो ऐसे इन कुछ बातों का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। अब चलिए इन सारे कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद हम लोग चलते हैं प्रेजेंट परफेक्ट के कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। यहाँ पे आते हैं, मयंक्स हेल्थ हैज़ डैश। यहाँ देखिए एवर सिंस का यूज़ कर लिया गया। अब यहाँ पे जो सिंस आया इस सिंस को देख के आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये सिंस यहाँ पे कंजक्शन का रोल प्ले कर रहा है, ठीक है। अब देखिए सेंटेंस का मीनिंग आप यदि पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, क्योंकि सारे के सारे वर्ब थर्ड फॉर्म में दिए गए हैं। मयंक का जो हेल्थ है कुछ हो गया, क्या हुआ भाई? Ever since he has refused to get himself treated, जब से उसने खुद का इलाज कराने से इनकार किया तब से उसका जो हेल्थ है, स्वास्थ्य है, वो लगातार कैसा हो रहा है? खराब हो रहा है। डिस्पैरेज, डिस्पैरेज होता है टू इंसल्ट, ठीक है। डेनिग्रेट का मतलब भी वही होता है टू इंसल्ट। डिप्रिसिएट का मतलब होता है टू रिड्यूस, कम करना। डिटोरिएटेड का मतलब होता है खराब होना, बदतर होना, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या बना? तो हमारा आंसर बनेगा ये ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे सी टाइप हो गया गलती से, आप इसको ठीक कर लेंगे, ये ऑप्शन नंबर डी आंसर बनेगा डिटोरिएटेड, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कुछ और क्वेश्चन ये देखिए आपके प्रीवियस ईयर में पूछे जा चुके हैं। Of all the forts that I have visit. अब जरा यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में आपको कुछ भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है? हैव, हैव के साथ विजिट, विजिट क्या है? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। और हमने पहले से आपको बता रखा है, आप बचपन से जानते भी हैं, हैज़ हैव के साथ वर्ब का कौन सा फॉर्म आता है? थर्ड फॉर्म आता है। तो ये क्या हो गया? रॉन्ग हो गया। इसको किस में कन्वर्ट करना होगा? यहाँ पे यूज़ करना होगा हम लोग को वर्ब का थर्ड फॉर्म, दैट इज यहाँ यूज़ करेंगे हम लोग विजिटेड, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ देखिए हैज़ के साथ दिखाई दे रहा है बिकमिंग, हैज़ के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म आएगा क्या? ये क्या है? बिकमिंग क्या है? फोर्थ फॉर्म है। ये क्या हो गया? गलत हो गया। इसको किस में कन्वर्ट कर देंगे? वर्ब के थर्ड फॉर्म में, सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा।
या फिर देखिए I have give, have के साथ गिव होगा क्या, वर्ब का थर्ड फॉर्म होगा, तो हैव के साथ क्या यूज़ करेंगे, गिवन यूज़ करेंगे। बात समझ में आ रही है? तो आप देख रहे हैं आपके SSC exam में कितने आसान आसान क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब आसान इसलिए नहीं कि हम आपको पढ़ा रहे हैं, आप चेक कर सकते हैं किसी भी बुक से, online, offline, soft copy, hard copy, कहीं भी किसी भी सोर्स से ये आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन है या नहीं, जिसको यहाँ पे लिखा गया है। तो हमने भी इसको हाईलाइट किया है। अब आइए इस क्वेश्चन को देखिए। क्वेश्चन देखने में थोड़ा सा भड़कीला जरूर लग रहा है, लेकिन कॉन्सेप्ट में कहीं कोई दम नहीं होगा। कैसे नहीं है भाई? देखिए यहाँ पे ये हैज़, हैज़ के साथ क्या लगा हुआ है, प्रपोज, प्रपोज क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है। अब ये जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है ये क्या हो गया, गलत हो गया। इसको किसमें कन्वर्ट करेंगे, तो हम लोग कन्वर्ट करेंगे वर्ब के थर्ड फॉर्म में, that is has proposed, has proposed. बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं कुछ और क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आते हैं Harry and Meghan have decided, तो हैज़ हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा हुआ है, इसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। इसका आंसर क्या बनेगा, नो इम्प्रूवमेंट। नेक्स्ट यहाँ भी देखिए I have prepared, तो I have prepared सही है, उसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, तो ऊपर वाले क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा हमारा नो इम्प्रूवमेंट। नीचे वाले में चले, my tailor is made some very stylish dresses, मेरा जो टेलर है उसने कुछ बहुत ही बढ़िया स्टाइलिश कपड़े बनाए हैं मेरे लिए, as well as my, as well as for my daughter, मेरे लिए भी और मेरी बिटिया के लिए भी, गुड़िया के लिए भी, बेटी के लिए भी बनाया है। भाई चर्चा हो रही है प्रेजेंट की, तो यहाँ पे is made थोड़ी होगा, बनाया है ना, बनाने का काम कंप्लीट हो गया है। ये आपके बचपन वाले ट्रांसलेशन के कॉन्सेप्ट से भी बन जाएगा। तो यहाँ पे क्या करने की ज़रूरत है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, is made की जगह यूज कर लेंगे हैज़ मेड। क्या यूज करेंगे, हैज़ मेड। बात समझ में आ रही है? तो देख रहे हैं या आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि कितने आसान तरीके से हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर पा रहे हैं। यहाँ पे Indian cricket team was done, अब देखिए was done very well this year, इसी साल की बात हो रही है। आप इसको दूसरे तरीके से भी समझ सकते हैं। ये देखिए ये प्रेजेंट, ये प्रेजेंट का क्लू दे रहा है, ठीक है। तो अब जो भी हुआ है ये प्रेजेंट में हुआ है, रिसेंट टाइम में हुआ है, रिसेंट टाइम में हुआ है, तो यहाँ वॉज डन नहीं बल्कि हैज़ हैव डन का यूज़ करेंगे। इंडियन क्रिकेट टीम, तो यहाँ पे हम लोग यूज़ कर लेंगे हैज़ डन, ठीक है। बात समझ में आ रही है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हैज़ डन की जगह ज़्यादा बेहतर होता कि हम लोग यूज़ करें यहाँ पे हैव का। अब हैव का यूज़ कब करते हैं, क्योंकि यदि किसी भी देश के नाम का यूज़ टीम के रूप में किया जाता है तो हम लोग उसको मानते हैं प्लूरल वर्ब देते हैं प्लूरल, लेकिन चूंकि यहाँ पे इस टीम का नाम लिखा हुआ है इंडियन क्रिकेट टीम, और टीम कितनी है, एक ही है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो हैज़ हैव का आपका डाउट है ये भी हमने क्लियर कर दिया। चूँकि यहाँ पे टीम का यूज़ किया गया है तो टीम एक भी हो सकता है, एक से ज़्यादा भी हो सकता है।
टीम है यहाँ पे सिंगुलर, इसलिए बेहतर है कि यहाँ पे हम लोग यूज़ करें हैज़ का, ठीक है। तो उस कॉन्सेप्ट का आप यूज़ नहीं करेंगे। चलते इस क्वेश्चन में, देखिए ये क्वेश्चन भी दिखने में काफ़ी भड़कीला लग रहा है, काफ़ी भड़कीला लग रहा है। और आप यहाँ पे सिंपली देखिए हैज़ के साथ क्या यूज़ किया गया है, हैपेंड, तो हैज़ have के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ किया गया है। अब आप सीधा आ जाइए ऑप्शन पे, देखिए माइट, हम वर्ब को चेंज नहीं करेंगे तो हम यहाँ पे माइट का यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। ये हैड हैपेंड, ये चला गया पास्ट में, ये भी गलत हो गया। ये देखिए हैज़ बीन हैपनिंग, ये चला जाएगा पैसिव में। अब सेंटेंस को थोड़ा बहुत आप पढ़ के देख लीजिए, एक्टिव की ज़रूरत है कि पैसिव की ज़रूरत है। French Revolution and the rights of man not appreciating that much, that much has happened since then, ये अप्रिसिएट करने का काम ये खुद हो रहा है, ठीक है। तो ये सेंटेंस है एक्टिव में, हमें पैसिव की कोई ज़रूरत नहीं है। इस सेंटेंस का आंसर क्या बनेगा, तो हमारा आंसर बनेगा no improvement, option number D. क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर डी बनेगा, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। इस क्वेश्चन को आप खुद से भी सॉल्व कर सकते हैं। There is something in a train journey that was fascinated a lot of people and I am one of them. तो वॉज फैसिनेटेड की जगह जरा आप ऑप्शन देख लीजिए, something in a train journey. अब ट्रेन जर्नी है, जर्नी हो गया इसका सब्जेक्ट, ट्रेन जर्नी सब्जेक्ट है, तो इसके साथ कभी हैव का यूज़ नहीं होगा, ये रॉन्ग हो गया। अब वो वॉज फैसिनेटेड, चूंकि चर्चा प्रेजेंट की हो रही है, वो पास्ट में, इसलिए ये होगा नहीं। अब एक ही ऑप्शन बचा हमारे पास, हैज़। अब हैज़ के साथ ये देखिए वो आपका फर्स्ट फॉर्म है, ये गलत हो गया, एक ही आंसर बचा, ठीक है। और इस तरीके से आप इसके बहुत सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो प्रेजेंट परफेक्ट के इस लेक्चर को, आज के इस वीडियो सेशन को, tense के इस थर्ड लेक्चर को, थर्ड लेक्चर के वीडियो सेशन को हम यहीं पे कंक्लूड करते हैं, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन आप कहीं से भी किसी भी सोर्स से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो सेशन को हम लोग यहीं पे कंक्लूड करते हैं। आप सबका बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।